दोस्तों मैं हूं सेबे साची और एक्स्टा टाइम यूटीव चैनल में आप सब का स्वागत है चलिए नए अपडेट कर से शुरू करते हैं नए अपडेट क्या है नए अपडेट है आई पील का जो बाकी जो शीडूल है वो सामने आया है और यह सब को पता है थोड़ा चर दिल कोलकाता नाइट राइडर्स और चैन्नाई सूपर किंग्स आमने सामने भी रहते इडिन गार्डेंस में मंद्रसिक धोनी उत्रे और उस मैच में वह च्छाए और धोनी के समर्थन में इडिन गार्डेंस के गैलरी में इतना शोर मचा तो किसी को पता भी नहीं चल रह चैन्नाई चिपक में खेल रही है और किसको पता था शायद धोनी के क्रिकेटिंग केरियर का वह आखरी मैच था इडिन गार्डेंस में क्यों मैं क्यों यह बात बताना चाहरा हूं शायद वह आखरी मैच था अभी 42 साल के धोनी और यह जो नया जो फिक्स्चर आया नया ज मैच होने वाला है इस बार वो है चिन्नाई में आठ एप्रील या नहीं कोलकाता नाइट राइडर्स अपने होम ग्राउंड में सिएस के खिलाफ कोई मैच नहीं खेलेगी मैंद्री सिंग धोनी इस IPL के बाद क्या सन्यास लेंगे पूरी तरह से क्रिकेट से ऐसे अटकी ने लगाई आ रही है पिछले तीन-चार साल से यही बात चल रहे है लेकिन इस बार लग रहा शायद वो इस IPL के बाद क्रिकेट को अलविदा कह दे यह था मैच जोनी के बा हुआ सर्राइजर हाइदराबाद को एक नेल बाइटिंग मैच में चार रन से हराकेर के क्यार ने जीत दर्ज किये अगला मैच होने जा रही है आरसीवी के खिलाफ और वह भी बाहर अगला मैच 29 तारिक को है आरसीवी के खिलाफ तो उसके लिए क्यारी कर रही है लेकिन शीडिूल आया है वहाँ पर 5 मैच लगातार 5 मैच शायद ही IPL के इतिहास में कभी इसा हुआ हो क्क्र लगातार 5 मैच अपने होम ग्राउंड में खेलेगी यह बड़ी यह बहुत बड़ी बात है कक्र के लिए ककर फ्रंचाईजी के लिए और कक्र के जू शॉपोर्टरस है उनके लिए भी, अब देखते हैं कैसे कैसे स्विडियूल किया हुआ है, 14 अप्रिल कोलकाता के बीबक्ष पे खेलेगी लखनो सूपर जाइंट्स, ऐसी एक टीम जिसके मेंटॉर थे पिछले साल गौतम गंभीर, संजीब गोएंका का टीम है, और पिछले साल LSG और KKR के बी उसके बाद 14 के बाद 17 तरीकों के KKR फिर खेलेगी अपनी घरेलू मैदान में, संजू सैमसन के राजस्तान रॉयल से, उसके बाद 21 तरीक को विराट कोली, फाप डूपलेसी, ग्लेन मैक्सवेल के RCB के खिलाब खेलेगी, कोलकाता नाइट राइडर्स, 21 तरीकों यह मैच होने वाला है, वो है गौतम दंभीर वर्सेस दादा, हाँ, आप लोग सही सुन रहे हैं, धोनी नहीं खेल पाएंगे, इस बार इडर्स में तो क्या हुआ, सौरप गांगुली का जो दिल्ली कैपिटल से, सौरप गांगुली के दिल्ली कैपिटल के साथ भिरंत होगी, केके दादा वो टीम के मेंटोर भी थे, शायद आप लोग को याद रहेगा, तो ये मैच भी देखने लायक होगी, एक बार फिर से बता देता हूँ, ये मैच है 29 अप्रील को, तो अभी से शायद जो जो दादा के भक्त है, जो जो केकेर के भक्त है, उस मैच को टार्गेट किया ये मैच का मज़ा लेना है, और ऐसे ही अपडेट आप लोग को देते रहेंगे क्रिकट के बारे में, एक्स्टा टाइम में, एक्स्टा टाइम यूट्यूब चैनल में, आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्स्क्राइब कीजिये.